जनता का आशीर्वाद देखकर ही माननीय मोदी जी ने कहा है कि अब की बार 400 पार। अखिलेश जी लग रहा है कि सपना देख रहे हैं और वही सपने की बात उन्होंने मंच पे कह दिया। पाँच दस सीट जीत भी जाएंगे तो उससे क्या वो प्रधानमंत्री हो जाएंगे? जाना तो सब कांग्रेस में ही है। घर में बैठे सोफे पे बैठ कर राजनीति करने से सीट जीती जाती है क्या? मोदी जी के आगे देश में कोई विकल्प है भी नहीं।
लोकसभा बहराइच के प्रत्याशी आनंद कुमार गौड़ जी हमारे साथ हैं। आ, दो बार मुख्यमंत्री की जनसभा हो हो चुकी है यहाँ पर, लगातार आनंद जी क्षेत्र में निकल रहे हैं। पढ़े लिखे प्रत्याशियों में, शिक्षित प्रत्याशियों में आपकी चर्चा है। हम व्यस्ततम समय में से आपका थोड़ा सा समय लेंगे, आपसे बात करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद हमको समय देने के लिए।
धन्यवाद।
आ, आप क्षेत्र में निकल रहे हैं, आ, किस तरीके का लोगों का समर्थन मिल रहा है, क्या है क्षेत्र का माहौल?
लोगों का समर्थन अभी से नहीं है, काफ़ी पहले से है माननीय मोदी जी के लिए, और जब से हमें प्रत्याशी बनाया गया है तब से, और काफ़ी अच्छा जन समर्थन मिल रहा है, लोग उत्साहित हैं। और इस बार बहराइच लोकसभा में हम लोग पिछली बार से भी ज़्यादा मत प्राप्त करते हुए ये सीट जीतने का काम करेंगे।
चुनाव का अब आखिरी, चुनाव प्रचार का आखिरी समय चल रहा है। मुख्यमंत्री जी दो बार आपके लोकसभा क्षेत्र में आ चुके हैं, किस तरीके का देख रहे हैं, कितना चुनौतीपूर्ण है, विपक्ष को किस तरीके से आप देख रहे हैं सामने?
कि अब चुनाव है, लड़ाई है, चुनौतियां तो रहती हैं, लेकिन जो चुनौती सपा प्रत्याशी को देनी चाहिए, जैसे कि लोग चर्चा कर रहे हैं, वो उस तरीके से है नहीं। एक तो चूंकि बाहर से आए हुए हैं, इस नाते न तो उनकी पार्टी में उनकी ग्राह्यता है, ना ही जनता के बीच में है।
आ, किस तरीके से देखते हैं, आपके पिताजी सांसद रहे हैं, सांसद हैं मौजूदा, आ, आप लंबे समय से संगठन में काम किया, पार्टी में काम किया, आपको मौका मिला, ये बड़ा मौका भारतीय जनता पार्टी ने आपको दिया है, किस तरीके से देखते हैं, क्या जिम्मेदारियां बढ़ने वाली हैं आपकी?
देखिए, शीर्ष नेतृत्व ने अवसर दिया, इसके लिए मैं हृदय से उनका बहुत बहुत आभारी हूँ। और एक कार्यकर्ता को दिया टिकट यहाँ से, इस नाते यहाँ के जितने भी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हैं वो सभी बहुत उत्साहित हैं और पूरे मनोयोग के साथ में चुनाव में लगे हुए हैं। और पिछले पाँच सालों से चूँकि पिताजी सांसद हैं, काम हम साथ में देख रहे थे, तो जो यहाँ पर विकास के कार्य हो सकते थे उसके लिए पूरा प्रयास किया गया। कई सारे हुए, कुछ नहीं हो पाए, आने वाले समय में उनको पूरा कराया जाएगा। और जो जनता की मांग होगी, जो उनका सुझाव आएगा, उसके अनुसार यहाँ पर कार्य कराने का पूरा प्रयास किया जाएगा।
अखिलेश यादव की जनसभा थी, उन्होंने मंच से पीडीए को साधने की कोशिश की, पिछड़ा दलित अल्पसंख्यक। आप किस तरीके से देखते हैं, आप सब समाज में निकल रहे हैं, जनता का समर्थन मांग रहे हैं, चुनाव का अब आखिरी, प्रचार का आखिरी दिन लगभग है, क्या कहेंगे आप?
हमारे यहाँ पीडीए की बात नहीं होती है, ज्ञान की बात होती है। जी से गरीब, वाई से युवा, ए से अन्नदाता किसान और एन से नारी, चार जातियों के लिए बात होती है, उनके विकास के लिए, उनके उत्थान के लिए, उनकी खुशहाली के लिए बात होती है।
आप लोगों का नारा है अब की बार 400 पार। अब वहीं अगर विपक्ष पर देखा जाए, क्योंकि लगातार हम लोग क्षेत्र में निकल रहे हैं, अखिलेश यादव ने मंच से ही कहा कि अब की बार 400 पार, क्या जवाब आप देना चाहेंगे कि युवा के तौर पर अखिलेश यादव को क्या जवाब आप देना चाहेंगे?
पहले अभी आपने पिछली सवाल में पूछा था, अखिलेश यादव जी की जनसभा हुई थी। अखिलेश यादव जी की जनसभा यहाँ गेंदघर मैदान में हुई थी। तीन लोकसभा क्षेत्रों से उनके नेता, कार्यकर्ता और जो समर्थक हैं वो बुलाए गए थे। आप लोगों ने कवरेज किया होगा, आपको पता होगा कि कितने लोग आ पाए थे। हमारी एक एक विधानसभा की जनसभा माननीय मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, आप देख रहे हैं कितनी है। हमारी एक एक विधानसभा की जनसभा माननीय मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं, आप देख रहे हैं कितनी है। और सपा के ये तीनों लोकसभाओं को अगर मिला दिया जाए संख्या तो इससे पाँच पाँच गुना ज़्यादा ये संख्या रहती है सिर्फ एक विधानसभा की। तो जनता का समर्थन किसके साथ है ये तो स्पष्ट है।
आनंद जी, एक सवाल मैं आपसे थोड़ा सा करना चाहूँगा, क्योंकि विपक्ष कहीं ना कहीं इसको चर्चा हवा देने की फिराक में है कि आपकी सीट कहीं ना कहीं फंसती नजर आ रही है, इसलिए मुख्यमंत्री को दो बार आना पड़ा तीन दिन के अंदर, क्या जवाब देना चाहेंगे?
माननीय प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम पाँच तारीख को लगा था बहराइच में, वो नहीं हो पाया।
जी जी।
इस नाते हम लोगों ने आग्रह किया था कि माननीय मुख्यमंत्री जी का एक और कार्यक्रम दे दिया जाए, सामान्य सी बात है। और अभी आपने पूछा था अब की बार 400 पार के नारे को लेकर के, पिछली बार 2019 में तीन सौ तिरपन सीटें थी ना। जनता का आशीर्वाद देखकर ही माननीय मोदी जी ने कहा है कि अब की बार 400 पार।
एक आखिरी सवाल आपसे रहेगा, क्योंकि आपका व्यस्ततम समय है, चुनाव में निकल रहे हैं। अखिलेश यादव ने मंच से कहा कि इस बार यूपी में 50 से 55 या 60 सीटें हम जीत रहे हैं।
अखिलेश जी लग रहा है कि सपना देख रहे हैं और वही सपने की बात उन्होंने मंच पे कह दिया।
जी। जी। जी।
अगर मान लीजिए पाँच दस सीट जीत भी जाएंगे तो उससे क्या वो प्रधानमंत्री हो जाएंगे?
जी। जी।
जाना तो सब कांग्रेस में ही है, कुल मिला जुला के जितनी भी क्षेत्रीय दलों का है। जनता समझदार है, जानती है और मोदी जी के आगे देश में कोई विकल्प है भी नहीं।
आप पूर्व मंत्री रह चुके हैं यासिर शाह, उन्होंने मंच से कहा कि इस बार इस सीट को जिता के देंगे आपको, अखिलेश यादव को कहा, चाहे इसके लिए जान क्यों ना देनी पड़े।
2022 में जिस सीट पे अपने चुनाव लड़े थे वो तो जीत नहीं पाए, घर से निकलते नहीं थे। इस बार भी नहीं निकल रहे हैं। कहाँ से घर में बैठे सोफे पे बैठ कर राजनीति करने से सीट जीती जाती है क्या?
जान देने की बात कही उन्होंने, क्या कुछ ऐसा डर उनको आपसे या आपकी पार्टी से लग रहा है?
अब पता नहीं कौन से जान की बात कर रहे थे, उनके यहाँ तो ऐसे जान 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 सब लगा ही रहता है।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो आपसे आनंद गौड़ जी लगातार चुनावी कैंपेन में निकल रहे हैं, चुनावी व्यस्ततम समय है, कहीं ना कहीं जो लोकसभा क्षेत्र का जो चुनाव है, युवा प्रत्याशी हैं और आप, आपके पिताजी मौजूदा सांसद भी हैं, तो लोगों से निकलकर जन समर्थन मांग रहे हैं और इस बार का जो पीडीए का फार्मूला है समाजवादी पार्टी का, उस सवाल पर कहीं ना कहीं आनंद गौड़ जी ने बहुत ही सधे और सटीक जवाब उसका दिया। चंदन शुक्ला, बहराइच।